Hello friends, welcome to Angel Zayka kitchen. आज हम बनाएँगे ये नाश्ता, बहुत ही Crispy करारा बनता है। आप इसे पालक पोहा से बनाकर तैयार कर सकते हो। आप इसे पोहा कबाब या स्नैक कटलेट कुछ भी बोल सकते हो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए इसे बनाना शुरू। तो सबसे पहले मज़ेदार से नाश्ते के लिए मज़ेदार सी चटनी बना लेते हैं। तो इसके लिए मैंने हरा धनिया लिया है चटनी के लिए। तीखे के लिए इसमें तीन से चार हरी मिर्ची ऐड कर रही हूँ, दो चम्मच दही, आधा चम्मच सादा नमक, आधा चम्मच काला नमक, नमक टेस्ट के हिसाब से, दो चम्मच भर के रायते वाली बूंदी। इसकी जगह आप आलू की भुजिया, बेसन की नमकीन का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और आधा नींबू को रस ऐड करेंगे, आप इसकी जगह इमली का पल भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसमें पानी डाल के चटनी को हम पीस लेते हैं। तो ये मज़ेदार सी चटनी बनकर हमारी तैयार है। तो एक कटोरी पोहा लिया है, आप कोई सा भी पोहा इसमें इस्तेमाल कर सकते हो। और इसको मैंने छान के और कपड़े से पोंछ के लेंगे, जैसे कोई धूल मिट्टी वगैरह होगी वो निकल जाए। और इसको हम पीस लेते हैं। पोहा को जार में डाल के इसे हम पीस लेते हैं। तो पोहा को हमने पीस के तैयार कर लिया है, जैसे सूजी होती है ना उसी तरह से पीस कर ये तैयार हो जाता है। तो मिक्सी के जार लेके ये पालक लिए मैंने दस से बारह पालक के पत्ते ले लिए हैं धोकर। अब इसमें चॉप करके मैंने प्याज, हरी मिर्ची, लहसुन और अदरक लिया है। और बिना पानी डाले इसको हमें पीसना है। अगर ज़रूरत लगे तो हम दो से तीन चम्मच पानी डाल सकते हो। तो ये पालक की प्यूरी पीसकर तैयार है। इसे लहसुन जो अदरक वगैरह हमने डाला इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो इसमें नमक टेस्ट के हिसाब से, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला और हरा धनिया। अब इसमें मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं एक कटोरी पोहा के लिए। तो आलूओं को बॉईल करें, अच्छे से मैश करके इसका एक हमें डो लगा के तैयार करना है बिना पानी डाले। तो ये हमारा आटा लगकर तैयार है और इसमें हमने कोई भी तेल वगैरह का इस्तेमाल नहीं किया, फिर भी हमारा नाश्ता बहुत ही कुरकुरी और Tasty बनता है। तो हाथों को ऑयल से ग्रीस करके आप इसको कोई सा भी शेप देकर नाश्ते को बना सकते हैं। तो ये मैंने सिलेंडर शेप बनाकर इनका तैयार कर लिया है। अब आइए इनको हम फ्राई। तेल गरम हो गया है। तो इस नाश्ते को सेकने के लिए मैंने बहुत कम तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि इसको हम सेलो फ्राई कर रहे हैं। सेलो फ्राई में भी ये नाश्ता बहुत ही कुरकुरा सिक कर तैयार होता है और बहुत ही Tasty. तो एक साइड से सिक जाए नाश्ता तो दूसरी साइड से हम पलट लेते। देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आया है और बहुत ही मज़ेदार ये नाश्ता बनता है। तो दूसरी साइड से भी इसको हम सिकने देते हैं। तो दोनों साइड से ये सिक कर तैयार है और इसको एक इस तरह से हम निकाल लेते हैं, जिससे कि एक्स्ट्रा तेल होगा वो निकल। तो देखिए ये नाश्ता बनकर तैयार है और मैं दिखाती हूँ पास से ही, इसने बिल्कुल भी तेल नहीं सोखा है और कम तेल में सिक कर ये तैयार हो जाता है। तो बाकी का भी इसी तरह से हम सेक कर तैयार कर लेते हैं। तो गर्मा गर्म पोहा और पालक का नाश्ता बनकर तैयार है।
तो कम तेल में कुरकुरा और Tasty नाश्ता बनकर तैयार। आप इसे हरी चटनी, टमाटो केचप किसी से भी इंजॉय कीजिए। वीडियो यूज़फुल लगे, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं इसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.